हेलो, हाय, नमस्ते, कैसे हैं आप सब? बहुत अच्छे होंगे, यही आशा करती हूँ। तो चलिए आज जानते हैं कि कुंडली के माध्यम से, Astrology के माध्यम से आप कैसे जानेंगे कि ट्विन फ्लेम जर्नी में आप हैं। तो ये इसका है पार्ट नंबर टू। पार्ट नंबर वन मैं पहले ही बना चुकी हूँ और पार्ट नंबर वन में हमने ये जाना कि अगर सातवें भाव में स्वगृही ग्रह हो तो ट्विन फ्लेम जर्नी का योग बनता है। तो आइए अब हम आगे बात करते हैं कि आगे इसका दूसरा योग किस तरह से होता है। यदि सातवें भाव में शुभ ग्रहों की दृष्टि पड़ रही है तो जातक ट्विन फ्लेम जर्नी में होगा। अब आपने पूछा कि सातवें भाव में स्वग्रही ग्रह की दृष्टि हो तो क्या होगा, तो मैं आपको बता दूँ कि स्वग्रही ग्रह की दृष्टि अपने ही घर में नहीं पड़ सकती। अतः शुभ ग्रह की दृष्टि सातवें भाव पर हो तो ट्विन फ्लेम जर्नी का योग बनता है। अब आप पूछेंगे कि शुभ ग्रह कौन से होते हैं, तो मैं आपको बता दूँ कि शुभ ग्रह हैं चंद्र, बुध, गुरु और शुक्र। यानी समझ जाइए कि यदि आपकी कुंडली में या लग्न में चंद्र, बुध, गुरु या शुक्र ग्रह विराजमान है तो निश्चित ही आप ट्विन फ्लेम जर्नी में हैं। तीसरा योग ये बनता है कि सप्तमेश यदि राहु के साथ युति बनाए तो ट्विन फ्लेम जर्नी होती है। सप्तमेश का मतलब क्या हुआ? सप्तमेश मतलब सातवें भाव का स्वामी। उदाहरण, यदि सातवें भाव में पांच की गिनती लिखी है तो सिंह राशि हुई और सिंह राशि का स्वामी क्या है? सूर्य है, इसलिए सूर्य सप्तमेश हुआ। अब यदि कुंडली में कहीं भी सूर्य और राहु युति बनती है तो इसका मतलब है कि एक साथ है, यानी कि वो राहु और युति, सॉरी राहु और सूर्य की युति बन रही है, तो दोनों एक साथ है, तो इसका मतलब है कि ट्विन फ्लेम जर्नी का योग बनता है। अब चौथा योग हम बताते हैं। चौथा योग क्या है? सप्तमेश यदि शनि के साथ युति बनाए तो ट्विन फ्लेम जर्नी का योग बनता है। जैसे कि मान लीजिए सातवें भाव में चार की गिनती है, यानी सातवें भाव का स्वामी चंद्र हुआ। अब यदि चंद्र शनि के साथ युति बना रहा है तो शनि के साथ युति बना रहा है तो भी ट्विन फ्लेम जर्नी का योग बनता है। अब पांचवा योग की बात करते हैं। सप्तमेश यदि केतु के साथ युति बनाए तो भी ट्विन फ्लेम जर्नी का योग बनता है। इस उदाहरण से समझेंगे। यदि सातवें भाव में एक की गिनती हो तो इसका मतलब मेष राशि का स्वामी मंगल है ना। अतः यदि मंगल यदि किसी भी भाव में केतु के साथ आ जाए तो ट्विन फ्लेम जर्नी का योग बनता है। केतु हमेशा ही हमें Past Life कनेक्शन से जोड़ता है, इसलिए ट्विन फ्लेम जर्नी के लिए केतु तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। एग्जाम्पल देते हैं, यदि सातवें भाव में दो की गिनती हो तो इसका मतलब वृषभ राशि जिसका स्वामी शुक्र है, अतः शुक्र यदि किसी भी भाव में केतु के साथ हो तो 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 ट्विन फ्लेम जर्नी का योग बनता ही है। इसी तरह अगर हम देखें कि सेवेंथ हाउस में तीन की गिनती हो तो उसका स्वामी है बुध, बुध केतु की युति हुई तो twin flame journey. Seventh house में फोर्थ की गिनती हो तो उसका स्वामी हुए चंद्र, तो चंद्र केतु की युति।
सेवेंथ हाउस में फाइव की गिनती हो, उसका स्वामी सूर्य, तो सूर्य केतु की युति। सेवेंथ हाउस में सिक्स की गिनती हो, ठीक है, तो उसका स्वामी बनेंगे बुध, तो बुध केतु की युति बन जाएगी। सेवेंथ हाउस में सात की गिनती लिखी हो, यानी कि शुक्र उनके स्वामी हैं, तो शुक्र केतु की युति बन जाएगी। सेवेंथ हाउस में एट की आठ नंबर की गिनती लिखी होगी तो मंगल उनके स्वामी होंगे, तो मंगल केतु की युति बनेगी। बता रही हूँ आगे और बता रही। सेवेंथ हाउस में नाइन नंबर लिखा हो, नौ नंबर, तो गुरु उनके स्वामी हो जाएँगे, तो गुरु केतु की युति बन जाएगी। सेवेंथ हाउस में दस लिखा हो तो स्वामी उनके शनि देवता बन जाएँगे, तो शनि केतु की युति बन जाएगी। ग्यारह लिखा हो सेवेंथ हाउस में तो शनि फिर से स्वामी बन जाते हैं, शनि केतु की युति बनती है फिर से। और बारह लिखा हो सेवेंथ हाउस में तो स्वामी उनके बनते हैं गुरु। जब गुरु इनके स्वामी बनते हैं तो किनकी गुरु किनकी युति बनेगी बताइए, कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए, बताइए। <laughs> तब बनेगी गुरु केतु की युति। ठीक है, तो इन सब की युतियों से ही ट्विन फ्लेम जर्नी का योग बनता है। मुझे लगता है कि आपने बहुत कुछ अच्छा जान लिया होगा। अगर आपको ये सब देखना आता है तो आप घर बैठे ही सीख सकते हैं। ठीक है, मैं ऐसे part one, part two, part three, part four, part ten, part twenty, part, part thirty ये सब बनाती जाऊंगी, बनाती जाऊंगी, ताकि आप घर बैठे ही रोज़ आप अपनी ही कुंडली से देख सकें कि आपका कौन सा योग बनता है, कहाँ ग्रह का स्वामी बैठे हैं, कौन से हाउस में बैठे हैं, जिस हाउस में बैठे हैं यानी कि सेवन्थ हाउस में क्या नंबर लिखा है, जो नंबर लिखा है उसके स्वामी कौन से हैं, उन स्वामी के साथ कौन सी युति बन रही है, क्या इन सभी युतियों में ट्विन फ्लेम जर्नी योग बन रहा है कि नहीं। एक बार और रिपीट कर देती हूँ कि बुध केतु की युति, चंद्र केतु की युति, सूर्य केतु की युति, बुध केतु की युति, शुक्र केतु की युति, मंगल केतु की युति, गुरु केतु की युति, शनि केतु की युति और गुरु केतु की युति, इन सब युतियों से ट्विन फ्लेम जर्नी का योग बनता है। Thank you so much for watching. Next उसमें फिर जानेंगे कि अब आगे किस तरह से जाना जाए कि ट्विन फ्लेम जर्नी का योग क्या बनता है। धन्यवाद।